Hello friend, welcome to SD Tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग अठारहवां मॉडल पेपर देखेंगे GIC प्रवक्ता परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन से, जो आपके 40 प्रश्न पूछे जाएंगे आपकी परीक्षा में। तो इसका अठारहवां पार्ट है। इसके पहले का वीडियो आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी मदद करेगा। तो फ्रेंड, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कीजिएगा और दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं और आज का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन है, किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी? तो किस घटना के बाद? तो बताया था चौरी चौरा घटना के बाद, ठीक है। जो कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था 1920 में, ठीक है, 1920 में जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था उसी में जो है असहयोग आंदोलन संबंधी प्रस्ताव को जो है फरवरी 1922 में जो है गांधी जी ने वायसराय को एक पत्र लिखकर जो है धमकी दी थी कि यदि एक सप्ताह के अंदर जो है सरकार की उत्पीड़नकारी नीतियाँ वापस न ली गई तो व्यापक सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जो है समय सीमा पूरी न होने से पहले ही उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में जो है स्थित चौरी चौरा नामक स्थान पर जो है पाँच फरवरी 1922 को जो है पुलिस के 22 जवानों को थाने के अंदर जो है जिंदा जला दिया गया और इससे आहत होकर जो है गांधी जी ने असहयोग आंदोलन अपना वापस ले लिया था। और आंदोलन समाप्त होते ही 10 मार्च 1922 को गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था। इस, और बाद में अपने इस निर्णय को जो है, इसी निर्णय को जो है हिमालय जैसी भूल महान भूल बताया था किसने? महात्मा गांधी जी ने, ठीक है। तो ये चौरी चौरा हत्याकांड की घटना के बाद जो है असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने जो है हिमालय जैसी एक भूल बताई थी। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन 1932 में हुआ था? तो कौन सा था? तो वो तीसरा था, ठीक है। तीसरा गोलमेज सम्मेलन जो है 1932 में कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि गांधी जी शामिल इसमें इसी में हुए थे, ठीक है। इसी में जो है गांधी जी ने इस सम्मेलन में शामिल हुए थे। जबकि प्रथम और तृतीय गोलमेज सम्मेलन में जो है कांग्रेस के प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व कांग्रेस ने जो है प्रतिनिधित्व नहीं किया था, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये भी प्रश्न पूछता है गांधी जी किस अधिवेशन में जो है भाग लिए थे? तो तीसरे में, ठीक है, 1932 में। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा नंबर प्रश्न है, किस साल रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था? तो क्या हुआ था? तो ये सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ था, ठीक है। रेगुलेटिंग एक्ट जो है सत्रह सौ तिहत्तर द्वारा जो है भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कर्मचारियों की मनमानी, दुराचारी एवं ऐश्वर्यपूर्ण गतिविधियों को नियंत्रण करने का प्रयास किया गया, ठीक है। लॉर्ड नॉर्थ द्वारा जो है प्रस्तुत गोपनीय समिति की रिपोर्ट पर आधारित इस एक्ट ने भारत में जो है एक सुनिश्चित शासन पद्धति की शुरुआत की थी। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
चौथा नंबर प्रश्न है, विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? तो विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? तो ये किया था बलवंत राय मेहता ने, ठीक है। भारत के सर, भारत में जो है सर्वप्रथम विकेंद्रीकरण प्रणाली, जिसे त्रिस्तरीय प्रणाली भी कहते हैं, ठीक है, त्रिस्तरीय प्रणाली की सिफारिश जो है बलवंत राय मेहता ने की थी। उनकी सिफारिशों के आधार पर जो है दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में उनसठ को जो है राजस्थान के नागौर में जो है पंचायती राज का उद्घाटन जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था, ठीक है। तो इसको जो है विकेंद्रीकरण प्रणाली को त्रिस्तरीय प्रणाली भी कहा जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। पांचवा नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? कौन सी नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? तो गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी भी गिरती है, ठीक है। महानदी, कृष्णा, कावेरी भी गिरती है। लूनी नहीं गिरती है, नर्मदा नहीं गिरती है, ताप्ती नहीं गिरती है, ठीक है। तो ए बी दोनों सही हो जाएगा, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। गंगा नदी, ठीक है, डी ऑप्शन सही होगा। गंगा नदी जो है 2525 किलोमीटर लंबी है और इसका उद्गम जो है उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले के गोमुख से निकट जो है गंगोत्री हिमनद है, ठीक है। इसकी दो शीर्ष धाराएं अलकनंदा और भागीरथी हैं, जो देवप्रयाग में जो है संगम के बाद गंगा का निर्माण करती हैं। और अलकनंदा सतोपंथ हिमनदी से निकलती है और अलकनंदा की दो धाराएँ हैं, एक धौली गंगा और एक विष्णु गंगा। तो विष्णु प्रयाग के निकट जो है परस्पर मिलती हैं और पिंडार नदी जो है कर्णप्रयाग के अलकनंदा से मिलती है। तो यहाँ पे ये जो गंगा हो गया, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, महानदी, कृष्णा, कावेरी, ये सभी नदियाँ जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। छठवां नंबर प्रश्न है, भारत में सबसे पुराना तेल का भंडार कहाँ पे है? सबसे पुराना तेल का भंडार तो डिगबोई, असम, ठीक है। असम का डिगबोई क्षेत्र जो है भारत का सबसे पुराना तेल क्षेत्र है और डिगबोई में तेल क्षेत्र का नहरकटिया में जो है इसका रिफाइनरी भी है, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सातवां नंबर प्रश्न है, भारत में प्रति व्यक्ति वन का क्षेत्र औसत हेक्टेयर में कितना है? प्रति व्यक्ति वन का क्षेत्र औसत हेक्टेयर में कितना है? तो ये है जीरो पॉइंट जीरो एट, ठीक है। भारत में प्रति व्यक्ति वन उपलब्धता जो है जीरो पॉइंट जीरो हेक्टेयर है, जीरो पॉइंट जीरो एट हेक्टेयर है, जबकि अगर वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो यह जो है zero point six four hectare है, ठीक है। जबकि भारत के कुल क्षेत्रफल के लगभग तैंतीस परसेंट भाग पर जो है वन होना पर्यावरणीय दृष्टि से आवश्यक है, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आठवां नंबर प्रश्न है, विश्व में एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? तो एल्यूमिनियम का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? तो ये अमेरिका है, ठीक है, यूएसए, ठीक है। सबसे अधिक एल्यूमिनियम का उत्पादन यूएसए, यूएसए में जो है उन्नीस सौ पचास हज़ार टन होता है, जबकि भारत में जो है, भारत में देखा जाए तो सत्रह सौ, सत्रह हज़ार, सत्रह सौ टन, ठीक है। तो अग्रणी देश में यूएसए है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन खत्म सही हो जाएगा आपका।
नवा नंबर प्रश्न है, सुल्तान सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी स्थित है। तो सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ पे स्थित है? तो ये गुड़गांव में है, ठीक है। सुल्तानपुर पक्षी विहार है ये, मतलब पक्षी विहार गुड़गांव से जो है पंद्रह किलोमीटर दूर स्थित है। ये हरियाणा के गुड़गांव जिले में स्थित है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। दसवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है? सबसे सूखा स्थान कौन सा है? तो लेह है, ठीक है। भारत में वर्षा का वितरण बहुत विषम है, जो मुख्यतः समुद्र के निकटता तथा पर्वतों की स्थिति द्वारा नियंत्रित होती है। पश्चिमी पश्चिमी मेघालय तथा उत्तरी पूर्वी पहाड़ियों हिमालय पर्वतों का प्रभाव बहुत महत्वपूर्ण होता है। और देश की सर्वाधिक वर्षा जो है कहाँ पे होती है? तो मेघालय की पहाड़ियों में और मासिनराम तथा चेरापूंजी में दर्ज होती है और जिसकी मात्रा जो है ब्रह्मपुत्र घाटी तथा निकटवर्ती पहाड़ियों में जो है 200 सेंटीमीटर या कम घटती बढ़ती रहती है, ठीक है। और लेह लद्दाख में जो है आठ सेंटीमीटर के मध्य पराश मिलता है इसका, तो सबसे सूखा माना जाता है लेह लद्दाख को, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न है, दो कॉलम दिए गए हैं और इसकी मिलान करना है, ठीक है। तो ओपन जर, जनरल लाइसेंस ये किससे संबंधित है? तो ओपन जनरल लाइसेंस जो है ये विदेशी व्यापार से संबंधित है, ठीक है, ये विदेशी व्यापार से संबंधित है। और ट्राइसेम किससे संबंधित है? तो ट्राइसेम जो होता है ये रोजगार से संबंधित होता है, ठीक है, यहाँ पे रोजगार से संबंधित होता है। और थोक मूल्य सूचकांक किससे संबंधित है? तो थोक मूल्य सूचकांक मुद्रा स्फीति से संबंधित है और नकदी रिजर्व अनुदान जो है ऋण नियंत्रण से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे ए का दो देख लीजिए दो में है, ठीक है, तो बी का एक, तो बी यहीं पे आपका पहला सही हो जाएगा, ठीक है, पहला सही हो जाएगा। ओपन जनरल लाइसेंस जो है ये विदेशी व्यापार से संबंधित है, ट्राइसेम जो है ये रोजगार से संबंधित है, थोक मूल्य सूचकांक मुद्रास्फीति से संबंधित है और नकदी रिजर्व अनुदान ये ऋण नियंत्रण से संबंधित है। यहाँ ये ऑप्शन आपका कोड सही हो जाएगा। बारह नंबर प्रश्न में सरकारी व्यय को नियंत्रित करने की प्राधिकारी है, तो सरकार सरकारी व्यय को नियंत्रित करने का प्राधिकारी कौन होता है? तो ये वित्त मंत्रालय होता है, ठीक है। भारतीय केंद्रीय वित्त मंत्रालय के निम्नलिखित पांच विभाग होते हैं, ठीक है, आर्थिक कार्य, व्यय, राजस्व, वित्तीय सेवाएं और विनिवेश विभाग। और इसमें व्यय विभाग जो है केंद्र सरकार की सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली है और राज्य में वित्तीय स्थिति से संबंधित मामलों पर निगरानी रखने वाला एक नोडल विभाग है, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न, भारत में वित्तीय क्षेत्र में सुधारों में शामिल है। भारत में वित्तीय क्षेत्र के सुधारों में कौन सा शामिल है? तो ये सी आर आर और एस एल आर को कम कम करना, तो ये भी है। बीमा क्षेत्र में निजी कंपनियों का प्रवेश ये भी है। ब्याज दर का अविनियमन ये भी है, ठीक है। तो यहाँ पे डी सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी, ठीक है। भारत में जो है वित्तीय क्षेत्र में सुधारों के लिए जो है इसमें जितने भी विकल्प दिए हैं सब सही हैं, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
चौदह नंबर प्रश्न है, सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? क्रियाशील धातु पूछ रहा है तो सोडियम सबसे अधिक क्रियाशील होता है, ठीक है। अपने इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के कारण जो है दिए गए विकल्पों में सोडियम सबसे अधिक क्रियाशील है, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह नंबर प्रश्न है, कास्मिक किरणें क्या होती हैं? तो कास्मिक किरणें जो होती हैं आवेशित कण है, ठीक है। कास्मिक किरण जो है आवेशित कण है। का कास्मिक विकिरण में मुख्यतः जो है धनावेशित प्रोटॉन होता है, ठीक है, धनावेशित पॉजिटिव प्रोटॉन होता है और अल्प मात्रा में इलेक्ट्रॉन, पॉजिट्रॉन, न्यूट्रॉन एवं गामा रे जो है फोटॉन भी इसमें पाए जाते हैं। तो ये आवेशित कण के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सोलह नंबर प्रश्न है, सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? जो लाइटर होता है सिगरेट जलाने वाला, तो उसमें जो है ब्यूटेन होता है, ठीक है, ब्यूटेन आपका पाया जाता है सिगरेट लाइटर में जो है ब्यूटेन गैस को तरल एवं ज्वलनशील होती है, इसका ही प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा। सत्रह नंबर प्रश्न है, लौंग पौधे में निम्नलिखित में से किस भाग से प्राप्त होती है? लौंग जो है पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो लौंग जो है वो प्राप्त होती है शुष्क पुष्पकली से, ठीक है, शुष्क पुष्पकली से। यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। लौंग जो है माय मायरोटेसिया सीजिगम एरोमेटिकम कुल का पौधा है, ठीक है, जो पुष्पकली के रूप में जो है प्राप्त होता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये किसका, लौंग किसका पौधा है? तो इसका पूरा नाम है मायरोटेसिया, ठीक है, सीजिगम एरोमेटिकम, ठीक है, तो इसका ये पौधा माना जाता है। अट्ठारह नंबर प्रश्न है, जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण है। तो जीवों में अत्यधिक विविधता का क्या कारण है? तो अनुकूलन है, ठीक है, यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अनुकूलन होने से जो है जीवों में सर्वाधिक विविधता पाई जाती है तथा सहभागिता से दो पादप एक दूसरे के में से जो है चूसकांगों द्वारा जो है पोषण प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? तो आप लोग जानते होंगे तीन दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस मनाया जाता है, जबकि दस दिसंबर को क्या मनाया जाता है? तो राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार मनाया जाता है, ठीक है। चौबीस अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और उन्नीस नवंबर को क्या माना जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय नागरिक दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो चारों ये इंपॉर्टेंट है, चारों आप लोग याद रखिएगा। दस दिसंबर अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस, चौबीस अक्टूबर संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस, उन्नीस नवंबर, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक दिवस, ठीक है ना, ये चारों प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस तीन दिसंबर को मनाया जाता है। बीसवां नंबर प्रश्न है, बीसवें राष्ट्रमंडल खेलों में किस देश ने पांचवा स्थान प्राप्त किया? ठीक है, तो भारत ही पांचवा स्थान था बीसवें राष्ट्रमंडल खेल में, ठीक है। इसका आयोजन कब हुआ था?
तो ये बीसवां राष्ट्रमंडल 2014 में हुआ था, ये पुराना करंट है, ठीक है। तो इसमें पांचवा स्थान भारत को प्राप्त हुआ था। तो इस ये इतना पीछे का नहीं पूछा जा सकता है, तो करंट से अपने अपडेट हो, हो लीजिएगा, ठीक है। हाल ही में चार साल पे होता है, तो अट्ठारह में जो राष्ट्रमंडल खेल हुआ है 2018 का, उस अपडेट को आप लोग याद रखिएगा। तो बहरहाल इस प्रश्न के अनुसार डी आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न है, खेल कूद में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। अर्जुन पुरस्कार भारत सरकार द्वारा जो है खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। और इस पुरस्कार का प्रारंभ कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था। और पुरस्कार स्वरूप में इसमें जो है पाँच लाख रुपए की राशि और जो है अर्जुन की कांस्य प्रतिमा और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है, ठीक है। और उनतीस अगस्त उनतीस अगस्त को क्या मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को जो है दो हज़ार पंद्रह को मनदीप सिंह रोहित, ठीक है। तो यहाँ पे उनतीस अगस्त नहीं है, बल्कि ये अर्जुन पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ में इसकी शुरुआत हुई थी। और खेल कूद में खेल को कूद में जो है उस उत्कृष्टता के लिए जो है अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है। बाईस नंबर प्रश्न है, गुप्त सम्राट जिन्हों जिसने जो है हूणों को पराजित किया था, तो कौन था? गुप्त गुप्त सम्राट जिसने हूणों को पराजित किया था, तो कौन थे? तो वो स्कंद गुप्त थे, ठीक है। गुप्त सम्राट स्कंद गुप्त ने जो है हूणों को पराजित किया था। और स्कंद गुप्त को राज सिंहासन पर बैठते ही जो है जूनागढ़ अभिलेख में म्लेच्छ के रूप में जो है सम्मिलित हूणों के आक्रमण का जो है सामना करना पड़ा, जिसके जो जिसमें जो है स्कंद गुप्त को सफलता मिली थी। तो सी ऑप्शन सही होगा। तेईस नंबर प्रश्न है, मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? तो मगध की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? तो ये थी आपका राजगृह, ठीक है, गिरिव्रज। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। खोडस महाजनपद यानी सोलह महाजनपद में काल में जो है मगध सबसे बड़ा शक्तिशाली था। और मगध की स्थापना जो है किसने किया था? तो हर्यक वंश के बिंबिसार ने की थी और राजगृह को अपनी राजधानी बनाया था, ठीक है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है, national counselling council of education की स्थापना कब हुई थी? तो नेशनल काउंसिल ऑफ education की स्थापना कब हुआ था? तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छः ईस्वी को हुआ था, ठीक है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छः में जो है राष्ट्रीय शिक्षा परिषद N C N C E N C E, ठीक है, नेशनल काउंसिल ऑफ education की स्थापना की गई थी। और इस परिषद का मुख्य उद्देश्य था जो है राष्ट्रीय नियंत्रण के तहत जो है जनता को इस तरह की साहित्यिक, वैज्ञानिक एवं तकनीकी शिक्षा देना जो राष्ट्रीय जीवन की धारा से जुड़े हो। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
पच्चीसवां नंबर प्रश्न है, भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? तो भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? तो राजा राम मोहन राय आप लोग जानते होंगे, ठीक है। भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता राजा राम मोहन राय थे और इन्होंने भारतीय समाज की रूढ़िवादी प्रथाओं का विरोध किया। वे जो है यूरोपीय पुनर्जागरण और प्रबोधन के विचारों जैसे स्वतंत्रता हो गया, समानता हो गया, बंधुत्व हो गया और मानवाधिकारों के समर्थक थे। और इसी क्रम में उन्होंने आत्मीय सभा, ठीक है, आत्मीय सभा 1815 में और ब्रह्म सभा 1828 में, ठीक है, इसकी भी स्थापना की थी। आत्मा आत्मीय सभा की 1815 में और ब्रह्म सभा की 1828 में भी इन्होंने ही जो है स्थापना किया था, ठीक है। तो इसको भी, ये भी पूछा गया है आत्मीय सभा और ये ब्रह्म सभा को भी पूछा गया है, तो दोनों को याद रखिएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न है, असहयोग आंदोलन के शुरू किया गया था तो किस वर्ष? तो आप लोग जानते होंगे 1920 में, ठीक है। असहयोग आंदोलन 1920 में शुरू हुआ किया गया, जो 1922 तक चला। यह आंदोलन महात्मा गांधी के नेतृत्व में किया गया, पहला जन आंदोलन था, ठीक है। और यह आंदोलन के तीन प्रमुख मांगे थे, खिलाफत का विवाद, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरुद्ध और स्वराज की प्राप्ति, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, प्रार्थना समाज का संस्थापक कौन था? तो प्रार्थना समाज का जो है आत्माराम पांडुरंग, ठीक है। अट्ठारह सौ सड़सठ में आत्माराम आत्माराम पांडुरंग ने जो है मुंबई में प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। और महागोविंद रानाडे का संबंध जो है, ठीक है, तो यहाँ पे आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रार्थना समाज की स्थापना आत्माराम पांडुरंग अठारह सौ सड़सठ में बम्बई में किया था, ठीक है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो राजगोपालाचारी थे, ठीक है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारत स्वतंत्र हुआ और स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जो है जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। जबकि स्वतंत्र भारत की अगर देखा जाए तो प्रथम एवं अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी हुए थे, ठीक है। तो ये ऑप्शन सही रहेगा। उनतीस नंबर प्रश्न है, गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक था, ठीक है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। मोहम्मद गौरी के भारत साम्राज्य का स्वामी उसका महत्वपूर्ण गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक था। गौरी की मृत्यु के पश्चात जो है कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो है गुलाम वंश की स्थापना की थी, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसवां नंबर प्रश्न है, अभिनव भारत से कौन संबंधित है? तो वी डी सावरकर, ठीक है, वी डी सावरकर जो है अभिनव भारत से संबंधित है। महाराष्ट्र में जो है वी डी सावरकर ने जो है उन्नीस सौ चार में, अभिनव भारत नामक संस्था स्थापित किया था। और अभिनव भारत संगठन के सदस्य जो इसमें जो है पी एन वाघट बम बनाने की कला सीखने के लिए जो है पेरिस गए थे। और बंगाल में जो है पी मित्रा ने अनुशीलन समिति का गठन किया था, जिसका उद्देश्य था खून का बदला खून, ठीक है। तो यहाँ पे अभिनव भारत का वी डी सावरकर थे, तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे आपका रीजनिंग आ गया, ठीक है। इकतीसवां नंबर है, यदि किसी वर्ष में 25 मई को रविवार है तो 25 दिसंबर को कौन सा दिन होगा, तो ये पूछा है। तो 25 मई से अगर हम 31 मई देखें, 25 मई से 31 मई के बीच कितना दिन बच रहा है शेष, तो छः दिन बच जा रहा है, ठीक है। मई अब आ जाते हैं जून पे, तो जून कितने दिन का होगा, तीस दिन का होगा। जुलाई जून हो गया, ये जुलाई हो जाएगा, जुलाई कितने दिन का होगा, इकतीस दिन का होगा, इकतीस दिन का होगा। अगस्त कितने दिन का होगा, अगस्त कितने दिन का होगा, इकतीस दिन का होगा ये भी। सितंबर कितने दिन का होगा, सितंबर आपका हो जाएगा कितने दिन का, तीस दिन का हो जाएगा। अक्टूबर कितने दिन का होगा, अक्टूबर कितने दिन का हो जाएगा ये आपका इकतीस। नवंबर कितने दिन का होगा, तीस, ठीक है। तो किस महीने का, दिसंबर का पूछ रहा है। तो अब यहाँ पे देख लीजिए, जू जून में तीस, जून तीस का होता है, तो कितना इसमें जो है विषम संग विषम दिन कितने होते हैं, तो सात चौक अट्ठाईस, इसमें दो दिन विषम शेष बच गया। इसी तरह से जुलाई में सात चौक अट्ठाईस, तीन दिन शेष विषम दिन बच गया। अगस्त में इकतीस का है तो तीन दिन हो जाएगा, सितंबर में दो दिन हो जाएगा, और सितंबर अक्टूबर में तीन दिन हो जाएगा, और नवंबर में तीन दिन हो जाएगा। तो तीन, ठीक है, तीन तीन छः, दो आठ, दो दस एक ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह और पंद्रह सोलह, ठीक है। सोलह दिन, सोलह दिन इसमें विषम हो गया, और सोलह छः बाईस, ठीक है। और यहाँ पे छः पहले से विषम दिन दिया है, तो पच्चीस दिसंबर में, पच्चीस दिसंबर में जो है विषम दिनों की संख्या कितनी हो जाएगी, तो पच्चीस बटे सात करेंगे तो सात तरीके इक्कीस, इक्कीस चार पच्चीस, तो चार ये हो जाएगा, ठीक है। तो कुल विषम दिनों की संख्या कितनी आ जा रही है हमारी, तो टोटल विषम दिनों की संख्या आ जा रही है पच्चीस, ठीक है। तो पच्चीस दिसंबर का दिन जो है रविवार प्लस चार, विषम दिनों की संख्या कितनी हो जाएगी फिर ये इसके पच्चीस दिसंबर वाला, तो यहाँ पे चार हो जाएगा, ठीक है। तो पच्चीस दिसंबर के विषम दिनों वाली की संख्या क्या होगी, तो यहाँ पे पच्चीस मई को रविवार था, तो रविवार प्लस चार दिन और, ठीक है, तो क्या हो जाएगा रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, तो क्या हो जाएगा बृहस्पतिवार हो जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
बत्तीस नंबर प्रश्न है, सारणी में लुप्त संख्या ज्ञात करना है यहाँ पे, ठीक है। तो ये कैसे लगाएंगे, तो सत्रह सत्रह धन पाँच धन नौ बराबर कितना हो गया, इकतीस हो गया। ये इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, इकतीस आ जाएगा। इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, इकतीस आ जाएगा। इसको जोड़ेंगे तो सोलह हो गया, इकतीस आना चाहिए तो इकतीस माइनस सोलह बराबर कितना आ जा रहा है, पंद्रह आ जा रहा है। तो यहाँ पे कौन सी संख्या आ जाएगी, पंद्रह आ जाएगी। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न है, अधोलिखित श्रृंखला में अगली संख्या कौन सी होगी। तो यहाँ पे देख लीजिए तीन धन दो, तीन धन दो पाँच हो गया, आठ माइनस एक सात हो गया, ठीक है। अब देखिए पाँच धन तीन आठ हो गया, ठीक है, और सात माइनस दो हो गया, ठीक है, आठ बारह प्लस चार हो गया, ठीक है। और यहाँ पे देख लीजिए आठ चार बारह, और यहाँ पे करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा, ठीक है। तो बारह में से माइनस तीन करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। तो कौन सा उत्तर सही हो जाएगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, ठीक है। अभी आगे करेंगे तो प्लस पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो प्लस पाँच आ जाएगा यहाँ पे, और उसमें से जब घटाएंगे पाँच में से माइनस तीन करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। तो कौन सी संख्या आ जाएगी, आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चौंतीस नंबर प्रश्न है, तीस प्लस चालीस बराबर पंद्रह सौ बीस, इतना बराबर इतना, चालीस बीस बराबर बीस दो हज़ार दस, तो इतना बराबर इतना बताना है। तो इसको कैसा किया गया है, तो यहाँ पे देख लीजिए तीस बटे दो करते हैं तो कितना आ जाएगा, पंद्रह। चालीस बटे दो करते हैं इसका तो कितना आ जाता है, बीस, ठीक है। तो इसी को लिख दिया है पंद्रह और बीस, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे तीस बटे दो करते हैं, इसका बटे दो तो दो पंद्रह एम तीस, दो बीस एम चालीस, तो पंद्रह सौ बीस, तो इसको पंद्रह सौ बीस लेके आया, ठीक है। इसी तरह से छत्तीस को करेंगे तो छत्तीस बटे दो, अट्ठारह दूनी छत्तीस, अट्ठाईस बटे दो तो कितना हो जाएगा, चौदह, ठीक है। तो अट्ठारह चौदह ये कर दिया है, ठीक है। और इसी तरह से आपका इसको कर देना है, तो पचास बटे दो बराबर कितना हो जाएगा, पच्चीस, और बाईस बटे दो ग्यारह, ठीक है। तो पच्चीस ग्यारह आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे सी देखिए पच्चीस ग्यारह, ठीक है।
पैंतीस नंबर प्रश्न है, कृष्णा अपने घर से एक किलोमीटर पूर्व की ओर चला। तो इधर पूर्व होता है, आप लोग जानते होंगे, ये नक्शा देखिए, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। तो अपने घर से कितना, एक किलोमीटर पूर्व की तरफ चलता है, एक किलोमीटर पूर्व चला, पुनः एक किलोमीटर उत्तर, उत्तर ऊपर होता है तो एक किलोमीटर ऊपर, एक, एक भी ऊपर हो चला, उत्तर चला, तथा पुनः दो किलोमीटर पूर्व, हैं, तथा पुनः दो किलोमीटर जो है पूर्व चला, तो दो किलोमीटर इधर पूर्व फिर चला दो किलोमीटर, ठीक है, पुनः दो किलोमीटर पूर्व, तीन किलोमीटर दक्षिण है, फिर देखिए यहाँ पे दक्षिण नीचे आएगा तो तीन किलोमीटर ये दक्षिण चला, ठीक है, तीन किलोमीटर दक्षिण, तीन किलोमीटर पश्चिम, पश्चिम इधर होगा तो तीन किलोमीटर पश्चिम, ठीक है, तीन किलोमीटर पश्चिम चला, ठीक है। और उसने अपने घर पहुँचने के लिए किस दिशा में चलना चाहिए? अब उसे अपने घर के चलने में, उसका घर यहाँ से शुरू हुआ था तो वो किधर जाएगा, उत्तर की दिशा में, ठीक है। तो कितना, ये कितना था, तीन था, पूरी दूरी तीन थी, तो यहाँ पे देख लीजिए ये दो किलोमीटर था, एक किलोमीटर, तो कितना हो जाएगा, तो सही उत्तर हो जाएगा दो किलोमीटर उत्तर आपका चलेगा, ठीक है। यहाँ दो किलोमीटर, दो किलोमीटर आपका उत्तर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ गणित के कुछ प्रश्न आपको मिलेंगे, ऐसे ही प्रश्न मिलेंगे। एक घड़ी की वर्तमान चिन्हित मूल्य उसकी असली निर्माण लागत से जो है बीस परसेंट अधिक है। यदि दुकानदार घड़ी को चिन्हित मूल्य से जो है दस परसेंट कम कीमत पर बेचने का निर्णय लेता है तो दुकानदार कितने प्रतिशत का लाभ कमाएगा? तो मान लीजिए घड़ी का असली लागत मूल्य सौ रुपया है, ठीक है, सौ रुपया है, और घड़ी का वर्तमान चिन्हित मूल्य कितना है दिया है, तो बीस परसेंट अधिक दिया है तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा, बीस परसेंट अधिक दिया है, ठीक है। और घड़ी का विक्रय मूल्य तब क्या हो जाएगा, तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, नब्बे बटे सौ हो जाएगा, ठीक है। यानी एक शून्य से कट, कट गया और दस कितना हो जाएगा, एक सौ आठ रुपया, ठीक है, एक सौ आठ रुपया घड़ी का विक्रय मूल्य हो जाएगा, कितना, एक सौ आठ रुपया। अब फिर देखिए लाभ उसको कितना मिल रहा है, तो लाभ बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ आठ माइनस सौ, तो कितना हो जाएगा, आठ रुपया, ठीक है। अब इसको प्रतिशत में पूछा है कितना प्रतिशत, तो इसी को प्रतिशत में बना लेंगे तो आठ बटे सौ गुणे सौ, तो कितना हो जाएगा, आठ ही परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा सही होगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा।
सैंतीस नंबर प्रश्न है, किसी संख्या के घन और वर्ग में अंतर उसकी दुगनी संख्या के वर्ग के बराबर देखा गया है, तो वो संख्या कौन सी है? तो मान लीजिए वो संख्या मान लेते हैं यक्स, ठीक है। अब प्रश्न क्या कह रहा है, किसी संख्या के घन के वर्ग में अंतर उसकी दुगनी संख्या के वर्ग के बराबर देखा गया है। किसी संख्या के घन के वर्ग की, यही नहीं कह रहा है, किसी संख्या के घन के वर्ग के अंतर में उसकी दुगनी संख्या के वर्ग के बराबर देखा गया है। तो अब इसी को सॉल्व कर देना है, तो x cube minus x square बराबर फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देख लीजिए एक्स क्यूब माइनस कितना हो जाएगा, अब ये इधर आ जाएगा तो फाइव, फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा बराबर शून्य हो जाएगा। तो एक्स ये कट गया तो क्या क्या बचा, एक्स माइनस फाइव बराबर जीरो, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सा संख्या होगा, वो पाँच होगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है, एक पिंजरे में बत्तखें और खरगोश हैं, यदि सिरों की कुल संख्या अट्ठाईस है, पैरों की कुल संख्या बहत्तर है, तो पिंजरे में बत्तखों और खरगोशों की संख्या कितनी है? तो मान लीजिए पिंजरे में बत्तखों की संख्या एक्स है, बत्तख का एक्स है और खरगोश का क्या है, वाई है। मान लीजिए खरगोश का के से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वाई है, ठीक है। अब प्रश्न क्या कर रहा है कि एक पिंजरे में बत्तख और खरगोश यदि सिरों की संख्या अट्ठाईस है और पैरों की संख्या बहत्तर है, यानी एक्स प्लस वाई पैरों की संख्या कितनी, पैरों के सिरों की संख्या कितनी हो जाएगी, अट्ठाईस है। समीकरण एक इसको मान लें। और उसके बाद क्या कह रहा है, <clears throat> पैरों की संख्या बहत्तर है तो चार पैर होते हैं तो चार एक्स हो जाएगा, दो दो एक्स, अरे खरगोश के दो ही किसको, बत्तख दो ही पैर होते हैं ना, तो दो या two x plus four y हो जाएगा, फोर वाई बराबर कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। तो ये समीकरण दो हो गया, ठीक है। अब समीकरण एक दो को हल करने पर कितना आ जा रहा है, तो यहाँ पे इसको मान रखेंगे तो एक्स बराबर आपका प्राप्त हो जाएगा, एक्स बराबर क्या प्राप्त हो जाएगा बीस, और वाई बराबर क्या आ जाएगा आठ, ठीक है। तो बत्तखों से बत्तखों की संख्या कितनी आ गई बीस, और खरगोशों की संख्या कितनी आ गई आठ। तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। उनतालीस नंबर प्रश्न है, इसको सॉल्व करना है इस मान को, तो चार दूनी आठ एक नौ कर देंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, five minus five upon one plus one upon थ्री प्लस वन गुणे कितना हो जाएगा, चार बटे नौ आ जाएगा, चार बटे नौ आ जाएगा। अब फिर इसको सॉल्व करेंगे तो five minus five upon one plus one into nine upon thirty one ये हो जाएगा। अब इसको भी सॉल्व करेंगे जब, तब ये इसका मान कितना आ जाएगा, तो फाइव माइनस कितना हो गया, पाँच गुणे इकतीस, ये ऊपर चला जाएगा बटे चालीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अब इसको इसको सॉल्व करते हैं तो कितना हो जाएगा, दो सौ पाँच चौका बीस, दो सौ माइनस एक सौ पचपन बटे चालीस, ठीक है। अब इसको मान जब निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, ये घटाएंगे तो कितना बचा, पैंतालीस बटे चालीस, या तो नौ पचे पाँच नौ पैंतालीस, पाँच अट्ठाईस चालीस, तो नौ बटे आठ हो जाएगा, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी नौ बटे आठ, ठीक है। ऐसे ही प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे, बहुत ज़्यादा टफ नहीं रहेगा, ठीक है। और ये सारे प्रश्न जो है, जो बीईओ की परीक्षा मतलब उत्तर प्रदेश में शिक्षा विभाग के द्वारा जितनी भी परीक्षाएं होती हैं तो सारे ऐसे ही प्रश्न रखे जाते हैं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं रहता है, बस समझने का थोड़ा दिक्कत रहता है। तो आप लोग सभी प्रश्न को स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा और ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा। जितने भी पार्ट में हमने क्वेश्चन दिए हैं, थोड़ा सा डिजिट चेंज हो जाएगा, लेकिन प्रश्न सेम टू सेम वही मिलेगा, ठीक है। चालीस नंबर प्रश्न है, एक फुटकर व्यापारी बीस पेन को जो है चालीस रुपये में खरीदता है और पंद्रह पेन को चालीस में बेचता है, और उसके लाभ का प्रतिशत क्या होगा। तो बीस पेन की खरीदता है, बीस पेन का क्रय मूल्य कितना हो गया, बीस का क्रय मूल्य कितना हो गया, चालीस हो गया। पंद्रह का विक्रय विक्रय कर दिया है, ठीक है, पंद्रह का विक्रय, ये विक्रय है, ये क्रय है, तो पंद्रह का विक्रय कितना हो जाएगा, ये भी चालीस है। तो बीस पेन का विक्रय कितना होगा, पंद्रह पेन का विक्रय चालीस है, तो बीस पेन का विक्रय, बीस पेन का क्रय हम निकालेंगे, ठीक है। तो पंद्रह पेन का विक्रय मूल्य जो है, पंद्रह पेन का जो विक्रय मूल्य होगा वो क्या हो जाएगा, तो बीस माइनस आपका पंद्रह यानी पाँच, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये पाँच रुपया उसका लाभ हो जाएगा, विक्रय का लाभ। अब लाभ परसेंटेज में पूछा है तो लाभ बराबर क्या, लाभ बराबर लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ, ठीक है। तो कितना है, तो पाँच बटे पंद्रह गुणे सौ कर देंगे, तो यही इसी को हम सॉल्व करेंगे, पाँच बटे पंद्रह गुणे सौ, तो कितना हो जाएगा आपका तैंतीस दशमलव तैंतीस, या ऐसे कर सकते हैं तैंतीस परसेंट के करीब, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये रहे महत्वपूर्ण चालीस प्रश्न। कैसा लगा वीडियो, और जितने मैथ के पोर्शन थे आप लोग जरूर सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। इस पर थोड़ा सा जगह नहीं होता है इसलिए अच्छे से सॉल्व नहीं होता है, तो प्रश्न आप लोग को दे दिया जा रहा है, आप लोग सॉल्व कीजिएगा। और चालीस प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण रहे। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर मिलते हैं अगले पार्ट में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।